नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NBSC news के स्पेशल प्रोग्राम राजनीतिक हलचल में। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की टीम का एक के बाद एक विकेट गिरता नजर आ रहा है। ज्योतिरादित्य सिंधिया के बाद अब जितिन प्रसाद ने कांग्रेस छोड़कर बीजेपी का दामन थाम लिया। राहुल गांधी के करीबी सचिन पायलट उनसे किए गए वादे 10 महीने बाद भी पूरे नहीं होने पर नाराज हैं, जिनके समर्थन में पार्टी महासचिव भंवर जितेंद्र सिंह भी आ गए हैं। अब ऐसे में कांग्रेस हाईकमान पर दबाव बढ़ गया है। जितिन की खबर आने के बाद सचिन पायलट ट्विटर पर भी टॉप ट्रेंड में बने हुए हैं। जितिन प्रसाद के बीजेपी में शामिल होते ही सचिन पायलट गुट के विधायक वेद प्रकाश सोलंकी ने कहा कि कांग्रेस में पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं की सुनवाई नहीं हो रही है। सचिन पायलट के साथ जो वादे किए गए थे उन्हें आज तक पूरा नहीं किया गया। सुलह के लिए जो कमेटी बनाई गई थी उस कमेटी ने कोई बैठक नहीं की। हम लोग प्रियंका गांधी से दिल्ली में मिले थे, तब बात हुई थी हमारी और कहा था कि सुनवाई होगी, लेकिन अभी तक हमें बुलाया गया नहीं। हम खुद दो बार दिल्ली जाकर अपना दर्द बताकर आए हैं, लेकिन कोई सुन नहीं रहा है। आपको बता देते हैं कि आज से 11 महीने पहले पिछले साल सचिन पायलट 18 विधायकों के साथ कांग्रेस के साथ बगावत कर दिल्ली चले गए थे। इसी दौरान उन्होंने कांग्रेस ने डिप्टी सीएम और प्रदेशाध्यक्ष से बर्खास्त कर दिया गया था। जब जितिन प्रसाद ने ट्वीट कर करते हुए कहा कि सचिन पायलट मेरे साथ न सिर्फ पार्टी में काम करते हैं बल्कि वह मेरे एक अच्छे दोस्त भी हैं। पायलट के बारे में सब जानते हैं कि उन्होंने किस तरह से पूरे समर्पण के साथ समर्पण के साथ पार्टी के लिए काम किया है। मानता हूं कि सब ठीक हो जाएगा क्योंकि मैं तो इससे बेहद दुखी हूं। पिछले साल अगस्त में सचिन पायलट के नेतृत्व में Rajasthan के कई कांग्रेस विधायकों ने मुख्यमंत्री अशोक gahlot के खिलाफ बगावत का झंडा उठा लिया था। उस वक्त दोनों गुटों के नेताओं ने कई दिन तक होटल में अपने समर्थक विधायकों को बंद रखा था। इसके चलते सीएम gahlot ने पायलट को डिप्टी सीएम पद से और उनके दो समर्थकों विश्वेंद्र सिंह और रमेश मीणा को मंत्री पद से बर्खास्त कर दिया था। gahlot सरकार को अस्थिर देखकर बीजेपी भी सक्रिय हो गई थी, लेकिन हाईकमान के दखल के बाद पायलट मान गए थे। बहरहाल अब इस पूरे मामले को समय-समय पर टालने के बाद कांग्रेस पार्टी को एक बार फिर Rajasthan के मुख्यमंत्री gahlot और पायलट दोनों को खुश रखने की कड़ी चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। सूत्रों का कहना है कि अब आगे पता नहीं क्या होने वाला है, अब किस तरीके से राजनीतिक हालात बदलने वाले हैं। सूत्र बताते हैं कि ऐसे में Rajasthan में पायलट खेमे के नेताओं को कैबिनेट विस्तार में जगह देकर समस्या का समाधान किया जा सकता है। हम आपको बता देते हैं कि पायलट की मांगों का मुख्यमंत्री gahlot विभिन्न कारणों से काफी विरोध कर रहे हैं।
देखना है कि sachin pilot को पार्टी अपने साथ कैसे साध कर रखती है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की टीम का अब ये जो विकेट गिरता नजर आ रहा है, अब देखने वाली बात होगी कि ये विकेट कब तक संभलते हैं और कब तक ये राजनीतिक जो पूरा तूफान चल रहा है वो कब तक थमता है। तब तक आप बने रहिए NBSC news के साथ। नमस्कार।